दोस्तों वेलकम बैक टो चैनल दरेल यात्री भारतिय रेलवे की तरफ से एक बड़ा अपडेट आ रहा है जहां पर ये बताया जा रहा है कि कुछ ट्रेनों को 15 अक्टूबर तक के लिए रद कर दिया गया है अगर आप इस रूट पर ट्रेन में यात्रा करने वाले थे तो आपकी यात्रा थोड़ी सी कठिन होगी अगर आपने पहले से ही इन ट्रेनों में टिकेट बुक करके रखा था तो आपका टिकेट आटमेटिक कैंसल हो जाएगा और आपको पूरा refund बिल जाएगा ये train कौन सी है? कब तक के लिए cancel की गई है? कहां से कहां तक चलती है? इस प्रकार के बहुत सारे सवाल आपके मन में आ गए होंगे सारी details आज आप इसी वीडियो में देखेंगे फिलहाल अगर आप The Rail Yachtree चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजएगा और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों भारते रेलवे के द्वारा cancel की जा रही trainों के नाम और नमबर कुछ इस प्रकार है ताटा नगर आसन सोल इस प्रेशल train नमबर 0 8174 इस train को 15 उक्टोबर तक के लिए रद कर दिया गया है अगली train रहेगी train नमबर 18036 हटिया खड़कपूर एक्सप्रेस ये भी train रद कर दी गई है लीच्ट के अगली train है train नमबर 18023 खड़कपूर गोमो एक्सप्रेस इसको भी रद किया गया है अगली train है train नमबर 18035 खड़कपूर से हटिया तक चलने वाली एक्सप्रेस ये भी train 15 तक रद रहेगी अगली train है train नमबर 0 8680 अधरा, मिदनापूर स्पेशल इसको भी रद कर दिया गया है लीच्ट के अगली train जिसको रद किया जा रहा है उसका नमबर है 18601 टाटा नगर से हटिया तक ये train चलती है इसको भी railway ने कुछ समय के लिए यानि के 15 October तक के लिए रद कर दिया है अगली train जिसको 15 October तक के लिए रद किया जा रहा है उसका नमबर है 08646 अधरा, बरभूम, एक्सप्रेस इसको भी रद कर दिया गया है अगली train रहेगी train नमबर 08679 बिननापूर, अधरा एक्सप्रेस इसको भी रद किया गया है अगली train है train number 08648 बरभूम, आधरा, मैमू, स्पेशल इसको भी रद कर दिया गया है लिस्ट के अगली train है train number 03594 आसन सोल उरूलिया मैमू स्पेशल ये भी ट्रेन रद हो गई है लिश्ट के अगली ट्रेन है ट्रेन नमबर 03593 उरूलिया आसन सोल स्पेशल इस ट्रेन को भी रद किया जा रहा है अधरा से आसन सोल तक चलने वाली स्पेशल ट्रेन नमबर 08643 ये भी ट्रेन रद रहेगी अ दोस्तों रेल्वे के मरमत कारीयों के चलते, कुछ ट्रेनों को रद किया गया है, अगर आप इंट्रेनों में याता करने वाले थे, तो आपकी याता थोड़ इसी कठीन हो जाएगी, किसी और ट्रेन में आप अभी से विकल्पिक व्योस्ता कर लिजे, फिलाल ये एक छोटा स अपडेट था, रेलवे की ट्रेन कैंसल और शॉट टर्मिनेटर से जुड़ा हुआ, अगर कुछ और अपडेट आएगा, तो वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक जानकारी ज़रूर पहुचा दूँगा, आज के इस वीडियो में इतना ही मिलता हूँ, आप लोगों से कि किसी और नई वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ, थैंक यू सो मच पर वाचिंग दरेल यातरी चैनल एंड कीप सपोर्टिंग